Welcome to this Mom Chef. आज हम बना रहे हैं masala boti बीफ के साथ। बहुत मज़ेदार सालन होता है ये और बहुत आसानी के साथ तैयार हो जाता है। तो इसके लिए इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए एक दरमियानी साइज़ की प्याज, एक चाय का चम्मच जिंजर एंड गार्लिक, आधा कप योगर्ट दही, वन टेबलस्पून लेमन जूस, नमक हस्ब ज़ायका, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चाय का चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा खाने का चम्मच धनिया पाउडर, आधा खाने का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, दो हरी इलायचियाँ, चार खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल और आधा किलो बोनलेस बीफ बग़ैर हड्डी के और इसके छोटे छोटे से टुकड़े कर लेने हैं। अब दही, जिंजर गार्लिक यानी अदरक लहसुन और तमाम पिसे हुए मसालों और नमक के साथ हम गोश्त को मैरिनेट कर लेंगे। और मैरिनेट करने के बाद तीन, चार, आठ घंटे, छः घंटे जितने भी आपके लिए आसानी हो आप उतने घंटों के लिए इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख देंगे। मैंने ओवरनाइट मैरिनेट किया था। जितना ज़्यादा देर ये मसालों में रहेगा उतना ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। इसके बाद तेल गरम करके हरी इलायचियाँ दो अदद वो हम डाल देंगे और 20-30 सेकंड के बाद प्याज भी डाल के फ्राई कर लेंगे। इतना कि ट्रांसलूसेंट हो जाए, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है प्याज को। और उसके बाद मैरिनेटेड बीफ इसको भी हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद चार से पाँच मिनट हाई फ्लेम पे इसको भून के फिर एक कप पानी डालें और कवर करके रख दें। इतनी देर कुक करें कि गोश्त गल जाए और पानी भी ड्राई हो जाए। इसके बाद नींबू का रस ऐड करें और फिर कोयले का धुआं देना चाहें तो वो भी आप दे सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा मज़ेदार होता है, लेकिन मैंने नहीं दिया था और टेस्ट बहुत मज़ेदार हुआ था फिर भी। तो हमारा बहुत ही मज़े का masala boti तैयार है और इसे आप चपातियों के साथ, पराठों के साथ, पूरी के साथ खाएं, बहुत मज़ेदार लगता है। मसाले उतने ही ऐड कीजिएगा जितने मैंने बताए हैं, परफेक्ट बनेगा। Good bye.